Hello, good morning all of you. सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं Vivek Kumar UV competitions YouTube channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, रोजाना की तरह मैं लेकर हाजिर हूं Daily Current Affairs GK। आज 7 मार्च 2020 के Current Affairs की हम बात करते हैं। साथियों, Daily Current Affairs आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। साथियों, Daily Current Affairs के लिए यदि आपने हमारा चैनल UV Competitions Subscribe नहीं किया है तो UV Competition चैनल को Subscribe करें और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारे द्वारा दिए गए अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहें। इसके साथ ही साथ मेरे द्वारा राजस्थान जीके और मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ने के लिए अनअकैडमी ऐप पर मुझे फॉलो करें। अनअकैडमी ऐप पर फॉलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइए साथियों, शुरू करते हैं आज का important Current Affairs GK। और साथ ही साथ मेरे साथियों, मैंने एक नया वो वर्जन डाला है कि इसके important पॉइंट्स क्या-क्या हैं, जो भी क्वेश्चंस है उसके important पॉइंट, उससे रिलेटेड पॉइंट जो है वो भी क्या-क्या है, वो भी आपको हाईलाइट किए जाएंगे। तो साथियों, देखना ना भूलिए और सुनना ना भूलिए हमारा Current Affairs GK। क्वेश्चन संख्या फर्स्ट, किस बैंक पर केंद्र सरकार ने भारतीय रिजर्व बैंक की सलाह पर रोक लगाई है? Option A Andhra bank, option B Yes bank, option C Canara bank और option D Punjab National bank. हाल ही में केंद्र सरकार ने एक बैंक है उस पर रोक लगा दी है, यानी कि बैंक को प्रतिबंधित कर दिया है, और वह बैंक है यस बैंक। तो इसका सही उत्तर है option B Yes bank. Important points की बात की जाए तो important पॉइंट यह है कि यह बैंक नकदी की समस्या से जूझ रहा था, तो भारत सरकार ने इस पर अस्थायी प्रतिबंध लगाया है तथा खाता धारकों को निर्देश दिए हैं कि वह पचास हजार से अधिक राशि, यानी कि पचास हजार की सीमा से ज़्यादा राशि ना निकालें। SBI, State Bank of India के जो पूर्व सीएफओ थे प्रशांत कुमार, उन्हें यस बैंक का प्रशासक नियुक्त किया गया है। यस बैंक जिसका कि मुख्यालय मुंबई में है और यस बैंक की स्थापना 2004 में हुई थी और इसके वर्तमान में एमडी और सीईओ कौन है? रवनीत गिल है। साथियों, बैंक ने एक विशेष सुविधा दी है। सुविधा क्या दी है? बैंक ने नहीं, सुविधा दी है केंद्र सरकार ने यस बैंक के लिए कि कुछ शर्तें हैं जिनके आधार पर जमाकर्ता जो है वो पचास हजार से अधिक की राशि निकाल सकता है।
उनमें सबसे पहली बात है कि जमाकर्ता या उस पर निर्भर व्यक्ति के चिकित्सक के उपचार के लिए, यानी कि कोई मेडिकल ट्रीटमेंट लेना है तो उस कंडीशन में वह पचास हज़ार से ज़्यादा निकाल सकता है। दूसरी कंडीशन क्या है कि जमाकर्ता या उस पर निर्भर व्यक्ति की उच्च शिक्षा के खर्चों के लिए, यानी कि उसे अपने बच्चों की शिक्षा के लिए या बच्चों के अन्य प्रकार के खर्चे जैसे कि विवाह का खर्चा या अन्य शादी समारोह के खर्चे के लिए वह पचास हज़ार से ज़्यादा की राशि निकाल सकता है। अन्यथा उसे एक महीने में पचास हज़ार से ज़्यादा की राशि नहीं निकाली जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या two, women transforming India award का चौथा संस्करण कब आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन ए पाँच मार्च को, ऑप्शन बी छः मार्च को, ऑप्शन सी सात मार्च को और ऑप्शन डी आठ मार्च को। इसका सही उत्तर है आठ मार्च को वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड का चौथा संस्करण आयोजित किया जाएगा। जो ये आयोजन होता है वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड, इसका आयोजन राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था नीति आयोग के महिला उद्यमिता प्लेटफॉर्म द्वारा किया जाता है जाता है। चूँकि आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है, इंटरनेशनल वुमेन्स डे है, तो इसके अवसर पर केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा देश भर में अभूतपूर्व बदलाव लाने वाली महिलाओं को सम्मानित करने के लिए यह पुरस्कार वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। Women transforming forming India award जो है इसका उद्देश्य है भारत में महिलाओं के लिए उद्यमशीलता पारिस्थितिकी तंत्र में बदलाव करना है। वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड के तीन मानक हैं, इच्छा शक्ति, ज्ञान शक्ति और कर्म शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या थ्री, भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर कौन है जिन्होंने अपने पद से स्वास्थ्य समस्याओं के चलते इस्तीफा दिया है? Option A Shaktikanta Das, option B N S Swaminathan, option C Rajiv Shukla और ऑप्शन डी एन के श्रीनिवासन। साथियों, डिप्टी गवर्नर भारतीय रिजर्व बैंक के जिन्होंने स्वास्थ्य की समस्याओं के चलते अपना इस्तीफा दिया है वह एन एस स्वामीनाथन। तो right answer option B N S Swaminathan. बात करते हैं एन एस स्वामीनाथन ने 28 जून को पदभार संभाला था, यानी कि 28 जून 2016 को पदभार संभाला था। इनका कार्यकाल तीन वर्ष का था, जो कि 2019 में बढ़ाकर एक साल और बढ़ा दिया और इन्होंने एक साल पूरे होने से पहले यानी कि तीन महीने पहले ही अपना पद छोड़ दिया है।
दूसरी बात, डिप्टी गवर्नर एन एस स्वामीनाथन ने तीन गवर्नरों के साथ काम किया है। पहला गवर्नर रघुराम राजन के साथ, उर्जित पटेल और वर्तमान गवर्नर जो कि 25वें गवर्नर है शक्तिकांत दास के साथ भी काम किया है। आरबीआई रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को कोलकाता में हुई थी और इसका वर्तमान में मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या चार, किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में क्रॉनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियंस नामक पुस्तक का विमोचन किया है? Option A Smriti Irani, option B Maneka Gandhi, option C Nirmala Sitharaman और ऑप्शन डी अमित शाह। इसका सही उत्तर है क्रॉनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियंस पुस्तक जो बुक है उसका विमोचन किसने किया? स्मृति ईरानी ने। तो option A is right answer, Smriti Irani. इस पुस्तक के बारे में बात की जाए तो यह पुस्तक प्रधानमंत्री की फ्लैगशिप योजना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत राज्य और जिला स्तर पर चलाई जा रही 25 अभिनव पहलों का संकलन है। बात की जाए बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ अभियान की, तो इसकी शुरुआत 22 जनवरी 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरियाणा राज्य के पानीपत जिले से की थी। नेक्स्ट बात की जाए कि स्मृति ईरानी जो है वो महिला विका, बाल विकास मंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या फाइव, किस शहर में गूगल क्लाउड ने क्लाउड रीजन विकसित करने की घोषणा की है? ऑप्शन ए कोलकाता में, ऑप्शन बी मुंबई में, ऑप्शन सी दिल्ली में, ऑप्शन डी हैदराबाद में। तो गूगल क्लाउड ने क्लाउड रीजन खोलने की घोषणा की है दिल्ली में। तो सही आंसर है ऑप्शन सी दिल्ली। यह क्लाउड रीजन का दूसरा संस्करण है। पहला संस्करण तीन साल पहले वर्ष 2017 में मुंबई में लॉन्च किया गया था और गूगल की यह सुविधा वर्तमान में एशिया प्रशांत के आठ क्षेत्रों में और वैश्विक स्तर पर, विश्व के स्तर पर 22 क्षेत्रों में सक्रिय है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छह, नमस्ते ओरछा महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन ए मध्य प्रदेश में, ऑप्शन बी राजस्थान में, ऑप्शन सी हरियाणा में, ऑप्शन डी छत्तीसगढ़ में। बात की जाए नमस्ते ओरछा महोत्सव मध्य प्रदेश राज्य में आयोजित किया जाएगा, तो option A is right answer Madhya Pradesh. Orchha जो शहर है वो मध्य प्रदेश राज्य के निवारी जिले में स्थित है।
और यह जो महोत्सव है नमस्ते ओरछा महोत्सव का उद्देश्य है राज्य की ऐतिहासिक परंपरा, सांस्कृतिक विरासत, प्राकृतिक संपदा, वास्तुकला इत्यादि को बढ़ावा देने का अवसर प्रदान करना है। नमस्ते ओरछा महोत्सव में कला, संगीत, नृत्य, निर्देशित इतिहास, पर्यटन और फोटोग्राफी की गतिविधियां संचालित होती हैं। और ओरछा जो स्थल है वह राम राजा मंदिर के लिए प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है, यानी कि ऐतिहासिक पर्यटन तो है ही है, इनके साथ साथ राम राजा मंदिर के लिए भी यह प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सात, इस वर्ष बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2020 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? ऑप्शन ए चीन में, ऑप्शन बी भारत में, ऑप्शन सी फिलीपीन में, ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया में। तो बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2020 का आयोजन होगा फिलीपीन में, तो option C Philippine is right answer. और फिलीपीन में कहाँ होगा? फिलीपीन की राजधानी मनीला में इसका आयोजन किया जाएगा। पहले जो यह आयोजन था बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप का, वह चीन के वुहान में आयोजित होने वाला था, लेकिन नोवेल कोरोना वायरस के प्रकोप बढ़ने के कारण इसका स्थान बदल दिया है। इसका स्थान बदल कहाँ दिया है कि बदल कहाँ दिया है? वुहान से इसका स्थान कर दिया मनीला में। नेक्स्ट और आठवां क्वेश्चन, इस वर्ष कब से केरल के कोच्चि शहर में वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव का चौथा संस्करण आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन ए 10 से 15 मई, ऑप्शन बी 16 से 20 मई, ऑप्शन सी 21 से 25 मई, ऑप्शन डी 26 से 30 मई। वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव का आयोजन केरल के कोच्चि शहर में 16 से 20 मई तक किया जाएगा। Option B is right answer, 16 से 20। इंपॉर्टेंट पॉइंट बात की जाए तो इस महोत्सव का आयोजन centre for innovation in science and social action CISCA द्वारा किया जा रहा है। दूसरी बात की जाए तो इस वर्ष का जो विषय है वह विषय Ayurveda medical tourism actualising India's credibility, यानी कि आयुर्वेद चिकित्सा पर्यटन भारत की साख बनाना। बात की जाए यह दुनिया का सबसे बड़ा आयुर्वेद महोत्सव है। इसमें 5000 से अधिक अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि हिस्सा लेंगे और इसमें 500 से अधिक स्टॉल्स लगाए जाएंगे और उन स्टॉलों पर आयुर्वेदिक औषधियाँ, जड़ी बूटियाँ इत्यादि को प्रदर्शित किया जाएगा, लोगों को दिखाया जाएगा। इसके साथ ही साथ इसमें पंचकर्म का भी आयोजन किया जाएगा, यानी कि पंचकर्म के ऊपर भी सेमिनार दिया जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नौ, भारतीय कपड़ा और शिल्प के उभरते अवसरों पर परिसंवाद कहाँ आयोजित किया गया था? ऑप्शन ए जयपुर में, ऑप्शन बी चेन्नई में, ऑप्शन सी बेंगलुरु में और ऑप्शन डी नई दिल्ली में। राइट आंसर है कपड़ा और शिल्प के उभरते अवसरों पर परिसंवाद नई दिल्ली में आयोजित किया गया था, तो ऑप्शन डी नई दिल्ली। और नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या दस, जनेज जानसा किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? Option A Slovenia, option B Slovakia, option C Philippine, option D Philippines. तो जनेज जो वानसा है वो स्लोवेनिया के प्रधानमंत्री बने हैं। सॉरी, मैंने इसमें गलत आंसर टिक कर दिया है। इसका राइट आंसर सी ना होकर option A is right answer है स्लोवेनिया। तो मेरे प्यारे साथियों, ये था आज का Current Affairs GK जो कि सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो please like, comment, share and subscribe UV Competition channel और साथ ही साथ हमें अनअकैडमी, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करना ना भूलें। इस वीडियो के पीडीएफ का लिंक आप पीडीएफ डाउनलोड करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, तो वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं जिसे आप अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं और पढ़ सकते हैं फ्यूचर में भी। थैंक पर परंतु वीडियो में मैं जो आपको बताया जाएगा वो पेपर में लिखे हुए से कहीं ज़्यादा बताया जाएगा, तो पढ़ने के साथ साथ हमारा वीडियो देखना भी ना भूलें। Thank you so much, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।